खिलवार करने से भी नहीं चूपते आपको बताते हैं ये मिलावट खोर कैसे बनाते हैं दूद्ध ये है शैंपू जो नहाते वक्त काम आता है लेकिन इससे दूद भी बनता है कैसे बस देखते जाईए ये तीनों शक्स दूद बना रहे हैं इसके लिए पहले एक बड़े स बर्तन में थोड़ा सा शैंपू डाला और फिर रिफाइन डॉल देखते ही देखते ही ये मिक्सचर सफेद बेस्ट में बदल गया फिर इसमें मिलाया गया आधा किलो दूद इसे गाढ़ा करने के लिए चीनी का बुरादा मिलाया गया और फिर एक बालती पानी लो बन गय दूद आधा किलो दूद 10 किलो में बदल गया ऐसी ही जगों से हजारों किलो नकली दूद खलवाईयों के यहां पहुचता है और फिर इससे बनती हैं मिठाईया अब सुनिये ये लोग ये काम क्यों करते हैं सब देखो अब एक तो नौकरी तरही नहीं है और दूसरी एक पर बात आप दूद के रेट कम मिलें और कैसे भी दूद हमने के बनानों सुरू करते हैं सब यहां हमें कम पैसा में जारा दूद बन जागए और वाते अपना याय भी मिला दे यह असली भी मिला देग देग मिला देग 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 ग्रावटी सही आ जाए और कोई पैंचाही ना सब उतनों ही माववा निकले उतनों ही घीवन है को हम तो सब जगे ऐसी बना में और ऐसी भी देग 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 हाँ दिवारी पैसा बहुत ज़्यादा बड़ जाब है तो असली दूद कहां ते लाँ हलवाई माँचाहा है तो हल्वाई एंड कू भी एसी दोड़्दे में वह तो खुद के में है कितने दिर में ये करीब 10 किलो दूद बन जाता है आपका यह दस मिनेटों दूद बनाने का एक और फार्मूला है इन विलावट खोरों के पास और इन है इसके लिए आधा किलो दूद की भी जरूरत नहीं इजी है न जो हम आप कपरे धूने के लिए इस्तेमाल करते हैं यहाँ इसका इस्तेमाल दूद बनाने के लिए हो रहा है साथ में है सिंहारे का आटा, रिफाइन डॉयल, खाने का सोडा, मिल्क पौडर, ग्लुकोज और थोड़ी सी इलाइची कपरे धूने की बाल्टी में बारी-बारी से यह सब मिलाया गया यहाँ इस सारे सामान को फेटने के लिए एक मशीन भी है ताकि नकली दूद को देख कर पहचाना न जा सके ऐसे एक एक घर में हर रोज 100 किलो तक नकली और जानलेवा दूद बन कर बाजार में पहुँचता है यह सारा दूद हलवाई के हां मिठाई बनने के लिए ही नहीं जाता हमारे और आपके घरों में भी पहुँचता है चाहे बनाने से लेकर बच्चों को पिलाने तक के काम आता है लेकिन इने से क्या मतलब अपनी जेब गर्म होनी चाहिए चाहे कोई मरे या जीए आईशा मुझे बनबाते बनबाते करीब करीब 15-20 साल हो गए और ये फॉर्मूला मैंने उस वक्त सीखा था जब ये डेरी वालों ने इसको बनाना प्सुरू किया था और दूद की कमी होती चलीगी दूद की कमी को देखने के बाद में इसका प्रोग्रोस होने के बाद में इसकी इतनी डिमांड बढ़ दी कि त्योहरों को तो इतनी डिमांड बढ़ती है कि इसका मावा बनता और मावा बुलन फैर से बनके सिकंद्रावाद से बनके सीज़ा गिली जाता जिसमें जो क्याना में रस्ते में इतनी भी परेशानिया होती है और सब पैसे के बल पर सौल हो जाती है वैसे तो ये काला धंदा साल भर चलता है लेकिन दिवाली के वक्त जब दूद की मांग आसमान पूले ही होती है तब इस गोरक धंदे में और तेजी आजाती है कमाल ये है कि दूद की गुनवत्ता मापने वाली ये मशीन भी कई बार इनके आगे नाकाम हो जाती है बिना मिलावट के दूद की ग्रेविटी 26 आनी चाहिए लेकिन मिलावट इस तरह से होती है कि नकली दूद की ग्रेविटी भी 26 के आसपास होती है कभी-कभी तो 28 भी हो जाती है और अफसोस जनता समझती है कि ये तो प्योर दूद से भी प्योर है सफेद दूद का काला कारोबार ये सिलसिला चला तो सालों से आ रहा है लेकि वखाज करके दिवाली के वक्त में इनकी मांग काफी बढ़ जाती है और इससे बने मेवे और मिठाईयां हमारे और आप ते धर में पहुंचते हैं इसका कारोबार करने वाले लाखों का मुनाफ़ा कमाते हैं जिसका रहा है कि हमारे और आपके सहत में इसका कितना बुरा असर हो रहा है